आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे आज operation wrath of god की। ये एक ऐसा ऑपरेशन है, इजरायली असैसिनेशन कैंपेन। यहां पे इजराइल के 11 खिलाड़ियों को मार दिया गया और उसके बाद अगले 20 सालों तक ढूंढ ढूंढ के मारा है, ढूंढ ढूंढ के। आप ये आ, बहुत कुछ हुआ, बहुत तेजी से इस ऑपरेशन को किया और इजराइल ने छोड़ा नहीं। हम बात करेंगे दोस्तों इसमें operation wrath of god की। बहुत शानदार कहानी है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दो यार, इतना तो आप कर ही सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, बहुत मजा आएगी आपको यार। ग्रोथ थोड़ी सी रुक सी गई है। इंस्टा पे आओ, टेलीग्राम पे आओ। देखो, इसराइल और पैलेस्तीन के बारे में आपको पता ही है, अब मैं बार बार नहीं बताऊंगा कि इसराइल और पैलेस्तीन की काफ़ी दुश्मनी है। 1948 में पहला अरब इजरायली वॉर हुआ। उसके बाद इसराइल ने सिक्स डे वॉर 1967 के इसराइल ने 70 टू 80% एरिया पे अपना कब्जा कर लिया। पैलेस्तीन को आज़ाद कराने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन आई, पीएलओ, ठीक है, पैलेस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन। और आर्म्ड मिलिटेंट ग्रुप था एक, ब्लैक सितंबर जिसको बोला जाता है। मतलब एक तरीके से पीएलओ का, ब्लैक सितंबर ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो ये भी एक पैलेस्तीन मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन थी। पीएलओ एक अम्ब्रेला ग्रुप था, इसमें बहुत सारे लोग आते थे, ठीक है। और 1960s में काफी ऐसे ग्रुप खड़े हो गए थे जो पैलेस्तीन के लिए लड़ रहा था। अब इधर इसराइल है और इधर पैलेस्तीन का लिबरेशन ग्रुप है, दोनों ही आपस में भिड़े हुए हैं। उस समय पीएलओ बड़ा फेमस था कि बॉम्बिंग्स के लिए, हाईजैक्स के लिए बहुत ज्यादा फेमस था। तो होता क्या है कि यहां पे म्यूनिच ओलंपिक्स होते हैं। म्यूनिच जर्मनी में है। 1972 के समर ओलंपिक्स थे ये म्यूनिच में। 1972 सिक्स डे वॉर को खत्म हुए 5 साल हो गए हैं, लेकिन इसराइल और पैलेस्तीन में टेंशन्स बहुत ज्यादा हैं। हम ये देखते हैं कि जो पैलेस्तीन का टेररिस्ट ग्रुप है ब्लैक सितंबर, उस समय जर्मनी डिवाइडेड था। एक तरफ था वेस्ट जर्मनी जिसको अमेरिका और बाकी लोगों का सपोर्ट था, एक तरफ था ईस्ट जर्मनी जिसको सोवियत का सपोर्ट था। तो वेस्ट जर्मनी के म्यूनिच में समर ओलंपिक्स हुए, सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा था, बहुत अच्छा। हम ये देखते हैं कि वातावरण था, सब काफी खुश थे। सितंबर की बात है ये, 5 सितंबर को ये सब हुआ था। अब पैलेस्तीन के आतंकी ग्रुप के, जिसका नाम था ब्लैक सितंबर, वो घुस गए इस ओलंपिक्स में। israel olympic team आई थी उस समय, और israel olympic team को इन्होंने बंधक बना दिया, ठीक है, जिसको म्यूनिच मसाकर भी बोला जाता है।
अब आप ये समझिए कि टोटल इसमें 17 लोग मारे गए थे, समझ रहे हैं, जिसमें 6 इसराइल के कोचेस थे, 5 इसराइल के एथलीट्स थे, यानी कि टोटल तो इसराइल के ही लोग मारे गए थे। साथ ही साथ 5 आतंकियों को भी ढेर कर दिया था और एक वेस्ट जर्मन पुलिस ऑफिसर भी मारा गया था। हुआ क्या कि जैसे ही पैलेस्टीन के आतंकी घुसे, तुरंत जो रूम था वो सब चेंज कर रहे थे, उनको पता भी नहीं, तुरंत उनको बंदी बना लिया गया। इसमें एक मूवी भी बनी स्टीवन स्पीलबर्ग की, म्यूनिच, आप जरूर देखिएगा, 2005। अब उनको बंदी बना लिया गया, बना लिया गया और उनको छोड़ने के लिए तैयार नहीं। अब इनकी मांग यह थी कि जो 234 पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स है जो इसराइल की जेल में बंद है, उनको तुरंत रिलीज करो। इसराइल नेगोशिएट नहीं करता, इसराइल ने मना कर दिया। अब इतने में ही इसराइल की जो डिफेंस फोर्सेस हैं उन्होंने जर्मनी से यह रिक्वेस्ट की कि हमको वहां पे आके रेड करने दो, हमको थोड़ा सा वक्त दे दो। लेकिन जर्मनी ने इसको मना कर दिया क्योंकि ओलंपिक्स चल रहा था ना। उन्होंने कहा कि यार ओलंपिक्स में एक म्यूनिच में पूरा का पूरा ओलंपिक विलेज बना दिया गया था, काफी बड़ा। तो आप ये समझिए कि ओलंपिक चल रहा था, तो यहां पे पैलेस्ती जर्मनी ने मना कर दिया कि अगर हम ओलंपिक के समय में इन लोगों को बुलाते हैं तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, ओलंपिक्स भी कैंसिल हो सकते हैं, मना कर दिया। अब ये बेचारे 11 एथलीट्स ऑन their own थे, इनकी क्या गलती है, इनकी क्या गलती है, इनकी पूरी फैमिली, इनके लोग, कोई गलती नहीं इनकी। 1972 में ये होता है ब्लैक सितंबर, ठीक है। अब जब इन लोगों को पता चला, आतिफ था इसका जो हेड था, आफिफ, सॉरी आफिफ, तो जब इसको पता चला कि यार ये इसराइल जो है वो आतंकियों को नहीं छोड़ेगा, अब हम क्या करेंगे, कोई बात नहीं, इन्होंने बोला कि हमको हेलीकॉप्टर दे दो, हम जर्मनी से निकल जाएंगे, क्योंकि अगर यहां पे रहते तो मार दिए जाते, हम जर्मनी से निकल जाएंगे, लेकिन इन 11 खिलाड़ियों को भी अपने साथ ले जाएंगे। एयरपोर्ट पर हेलीकॉप्टर का इंतजाम किया गया। अब इतने में ही जर्मन पुलिस ने यह बोला कि अब हमारे पास अच्छा मौका है कि इनको छुड़वा लें। तो ये जा रहे थे रास्ते में, एयरपोर्ट पे पहुंचे, वहां पे ही जर्मनी ने हमला बोल दिया। तो जब जर्मनी ने हमला बोला तो 5 ब्लैक सितंबर के आतंकी वहीं मर गए। इसमें हम देखते हैं कि एक जर्मन पुलिस ऑफिसर भी मरा और बाकी 11 जो, जब इन लोगों को पता चला कि बचने का कोई तरीका नहीं है, 11 के 11 खिलाड़ियों को वहीं मार दिया, खत्म कर दिया, 11 इजरायली एथलीट्स को। 6 सितंबर 1972, जिसको म्यूनिच मसाकर भी बोला जाता है। बाकी जो 3 आतंकी थे उनको इन्होंने अपने कंट्रोल में ले लिया और उनको जेल में डाल दिया। समझे आप?
ये कहानी है। अब जब ये इजरायल को पता चला कि इन बेगुनाहों को मार दिया, ये देख सकते हैं आप, ये थे जो इजरायल के एथलीट्स थे, इन सबको मार दिया, जिसमें छह कोचेस थे, पांच खिलाड़ी थे, खत्म कर दिया था। अब जब इजरायल को यह पता चला कि ऐसा हो गया, वहां पे हाहाकार मच गया। उस समय इजरायल की प्राइम मिनिस्टर थी गोल्डा मेयर, उनका दिमाग खराब हो गया। अब उन्होंने यह बोला कि हम तो ये सहेंगे नहीं। इजरायल में भयानक गुस्सा कि हमारे खिलाड़ियों को घुस के मार दिया और हम कुछ नहीं कर पा रहे, हम कुछ कर नहीं पाए। तब यहां पे मोसाद एक्टिव होती है। डिफेंस मिनिस्टर थे मोशे डायान, उन्होंने बोला कि ब्लैक सितंबर जिन्होंने हमारे खिलाड़ियों को मारा है, ब्लैक सितंबर के आतंकी हैं, पीएलओ के आतंकी हैं, उनको घर में घुस के मारेंगे, ऐसा सबक दिखाएं सिखाएंगे कि दोबारा ये लोग देखे भी ना। और अगले 20 साल तक, 20 साल तक दोस्तों एक एक आतंकी को मारा है, और ऐसे मारा है। देखिए तीन तरीके थे, क्या थे? आप आतंकी को मारेंगे कैसे? जैसे ही पैलेस्टीन को यह पता चला कि अब इजराइल तो बैंड बजाएगा हमारी, तो ये सारे के सारे आतंकी अंडरग्राउंड हो गए। ये तो आठ आतंकी का तो ब्रेन वॉश किया हुआ था, मेन जो प्लान था वो तो दूसरे लोगों के था ना, बड़े लोगों के था, जो पीएलओ के चीफ थे, जो पीएलओ के लीडर्स थे, उनका ये मेन प्लान था। और इजराइल ने बोला कि इन्हीं को ही टारगेट करेंगे वरना अगली बारी और बड़ा हमला करेंगे। तो अब इजराइल, ये पैलेस्टीन को ये पता था कि अब इजराइल को खुला हैंड हम नहीं दे सकते, सब के सब अंडरग्राउंड हो जाओ, तो सब के सब छुप गए। कोई यूरोप भाग गया, कोई पैलेस्टीन में कहीं छुप गया, कोई कहां भाग गया, किसी को कुछ नहीं पता कि आखिर ये लोग गए कहां। बट मोसाद तो मोसाद है। प्राइम मिनिस्टर गोल्डा मेयर ने बोला कोई दिक्कत नहीं है, ढूंढेंगे और मारेंगे, चाहे जो हो। अब दोस्तों इसकी शुरुआत होती है operation wrath of god. इसका कोड नेम था बेयोनेट। यहां पे मोसाद के, अच्छा मैं तो ये तीन, हाँ तीन तरीके थे, ठीक है अभी मैं इस पे आता हूं। तीन तरीके थे, क्या थे? या तो हम सीधा रेड कर दें, जहां पे भी आतंकी छुपे हैं वहां पे रेड कर दें, बम से उड़ा दें। अब वो खतरनाक हो जाता था, क्योंकि अगर आपने ऐसा किया तो आप दूसरे के देश में, जैसे यहां पे यूरोप में जाके मारा है इजराइल के फोर्सेस ने, तो अगर ऐसा होगा तो वहां के लोगों में डर फैलेगा और पैलेस्तीन को भी पता चल जाएगा, खैर उसको तो बाद में पता ही चलना था, और देश में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा कम थी। दूसरा ये था कि चुपचाप जाएं और बम से उड़ा दें, ये मेथड यूज किया गया। कानों कान किसी को खबर नहीं होगी, पता तो सभी को होगा लेकिन कोई सबूत नहीं होगा ना कि हमने किया है। तो एक तो हमारे पास आ, आ, क्या कहते हैं कि ये आ, तरीका था। और तीसरा यह था कि गोली मार दे, कमांडो ऑपरेशंस हो और गोली मार दे। इस इस ऑप्शन पे भी काम हुआ, इस पे भी काम बहुत अच्छे से चला। अब शुरुआत होती है operation wrath of god. इसमें मोसाद के मेंबर्स थे और इसी दौरान मोसाद की जो ये ऑपरेशन चला है, मोसाद की जो अथॉरिटी है वो बन गई कि भाई ये छोड़ती नहीं। तो हम ये देखते हैं कि ऑपरेशन शुरू होता है, operation wrath of god. अगले ही महीने 1973 में israel ने लेबनान को रेड किया। israel ने, israel को यह पता चला कि लेबनान में एक आतंकी छुपा हुआ है। लेबनान के प्राइम मिनिस्टर से, हालांकि आपको बता दूं कि तुरंत ही बाद सीरिया और लेबनान में भी बमबारी कर दी। 10 पीएलओ बेसेस को, जहां पे पीएलओ बेसेस थे सबको उड़ा देंगे। सीरिया में उड़ा दिया, लेबनान में उड़ा दिया। प्राइम मिनिस्टर गोल्डा मेयर ने एक कमेटी एक्स बनाई जिसमें सरकारी ऑफिशियल्स थे और ये किसी को नहीं पता था, सरकार के बहुत बड़े बड़े लोगों को भी नहीं पता था कि ये सब हो रहा है। तो जहां पे operation wrath of god, मतलब जहां पे सस्पेक्टेड थे जिन्होंने खिलाड़ियों को मारा था, वहां पे रीडिंग करनी शुरू कर दी। साथ ही साथ मोसाद के डायरेक्टर जुई जामिर को बनाया गया। इनका वैसे ही बहुत जबरदस्त इतिहास रहा है। अब हम ये देखते हैं कि इन्होंने रेड शुरू कर दी, एक पूरी की पूरी लिस्ट बनाई। सबसे पहले तो लिस्ट तैयार की, पहले तो डराया, सीरिया और लेबनान पे बमबारी की। किसी को यह नहीं पता था ना कि ये घुस के मार देंगे, होटल में घुस के मार देंगे, बम से उड़ा देंगे, बेरूत में कोई बैठा होगा वहां पे जाके कमांडो ऑपरेशन करके चली आएगी। तो पहले तो पूरी की पूरी एक लिस्ट बनाई जिसमें 20 से 35 लोग थे। पहले बहुत सारे, पहले हजार से ज्यादा इन्होंने लोग चुने, फिर उसके बाद उसमें से छांटा कि इसमें कौन है, इसमें कुछ बेगुनाहों की भी जान गई। तो छांटा किसमें से, वो कौन लोग हैं जो इस ऑपरेशन में शामिल थे, जो म्यूनिस मसाकर में शामिल थे। तो 20 से 35 में यह फाइनल हुआ और फाइनली ये 7-8 पे रुका जाके, जो मेन ऑपरेटिव्स थे। अब उसके बाद मोसाद को यह पता लगाना था कि ये लोग है कहां, ये इंडिविजुअल्स कहां छुपे हुए हैं, क्योंकि कुछ अता ही पता नहीं। डर भी था कि अगर ये ऑपरेशन फेल हो गया तो क्या करेंगे, अगर किसी देश को पता चल गया, क्योंकि कोई देश साथ तो दे नहीं रहा था, अरब मुल्क तो वैसे ही चिढ़े बैठे थे। तो पहला असैसिनेशन अगले ही महीने हुआ 16 अक्टूबर 1972 में। यहां पे पैलेस्टीन में वायल ज्वाइटर को मार दिया गया। रोम में घूम रहा था, चुपचाप गए, मार के आ गए, कार को ही उड़ा दिया इसकी।
सेकेंड टारगेट था महमूद हंसारी, जो पीएलओ का रिप्रेजेंटेटिव था फ्रांस में। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, ये फ्रांस के एक होटल में छुपा हुआ था। अब होटल में छुपा हुआ था, ये पता चल गया, mossad ने पता लगा लिया कि यहां पे छुपा हुआ है तो इसको मारना पड़ेगा। इस तरीके से आप देख सकते हैं ना, ये उस समय की तस्वीर है, तो इसको मारना पड़ेगा। अब मारेंगे कैसे? अगर हम जाके होटल में चीखेंगे पुकारेंगे तब तो हो हल्ला हो जाएगा। पहले क्या था ना, ये देखिए mossad के हर जगह जासूस फैले हुए थे, तो जैसे ही, और साथ ही साथ देश भी कोऑपरेट कर रहे थे, देश की भी इंटेलिजेंस एजेंसीज वेस्ट जो है वो यहां पे कोऑपरेट कर रहा था, बैक हैंड सबको था। तो जैसे ही ये operation wrath of god शुरू होता है, सारे नेटवर्क को बोल दिया कि बेटा काम पे लग जाओ, तुमको हम लिस्ट दे रहे हैं और पता लगाओ ये कहां है। पता तो लग ही जाएगा ना, बहुत सारे इसके तरीके होते हैं भाई। पुलिस, <laughs> आप समझिए कि एक स्टोरी थी कि पुलिस ने चप्पल से मर्डरर का, खाली मर्डरर की चप्पल छूटी थी और चप्पल से मर्डरर का पता लगा लिया था। इतना आसान नहीं होता है, ठीक है। मुझे, मैं आपको अपना पर्सनल एक एक्सपीरियंस बताता हूं कि एक बार मुझे बोला गया कि आपको एक बहुत बड़े मतलब आईएएस क्वालिफाई किया था, उनका इंटरव्यू लेना है। तो मैंने मैंने कहा कि ठीक है। अब मुझे खाली नाम दिया था, बाकी कुछ नहीं बताता कि ढूंढो इसको अब जहां पे भी है। तीन घंटे के अंदर ढूंढ निकाला। आसान होता है यार, इतना टफ काम नहीं है, लेकिन उस समय थोड़ा सा टफ था। आज तो आसान है ये, सोशल मीडिया पे है सब जगह, लेकिन उस समय थोड़ा सा मुश्किल था ये। तो पहला असैसिनेशन हुआ 16 अक्टूबर को। उसके बाद महमूद हमशारी को, जो कि पीएलओ रिप्रेजेंटेटिव था, ये फ्रांस के होटल में छुपा हुआ था। अब फ्रांस के होटल में इसको फंसाया, बहुत खूबसूरत सी कन्या भेजी, अब इसको फंसाया। हनी ट्रैप आप समझते हैं ना कि कन्या भेजो, बहुत खूबसूरत, दोस्ती करेगी, प्यार करेगी और सारे राज उगलवा लेगी। अब इस कन्या को पता था कि ये छुपा हुआ है इस अपार्टमेंट में, कुछ नहीं था, चुपचाप वेटर बन के गए, फोन के नीचे बॉम्ब रख दिया। फोन आया, जैसे ही इसने डेस्क टेलीफोन उठाया बॉम्ब फट गया। 8 दिसंबर, दूसरा पहला 16 अक्टूबर, दूसरा 8 दिसंबर, 8 दिसंबर 1972 पूरा बॉम्ब फट गया, खत्म, वही खत्म, महमूद हमशारी खत्म। फिर कुछ एक महीने बाद 24 जनवरी को 1973 हुसैन अल बाशीर को मार दिया। ये ओलंपिक होटल रूम में रुके थे निकोसिया में, और इसके बेड के नीचे बॉम्ब लगा दिया और फट गया। तो आप समझ रहे हैं कि बॉम्ब जाके कमरे में प्लांट कर रहे हैं। और कमांडोज को यह खबर लगी, israel के जो कमांडोज थे, कि यहां पे छुपा हुआ है। 9 अप्रैल 1973 कमांडोज लेबनान पे आए, mossad एजेंट से मुलाकात हुई और उसके बाद वो बेरूत तक ले गए। बेरूत में इन्होंने जहां पे ये बासीर अल कुबैसी।
अगला था बासीर अल कुबैसी, ये जो है, अच्छा अब बासीर अल कुबैसी जो है वो लॉ प्रोफेसर थे। भाई एक बात बताओ कि आतंकियों को लॉजिस्टिक भी तो सपोर्ट, बड़े इंटेलेक्चुअल्स लोग शामिल थे, हथियार देना और ये लॉजिस्टिक सपोर्ट ये सब हो रहा था पीछे से, तो इसमें बासीर अल कुबैसी शामिल था, लॉ प्रोफेसर था। अब इसको ये सस्पेक्ट था कि इसने लॉजिस्टिक सपोर्ट दिया है, पेरिस में था ये, यूरोप में छुपा हुआ था, डिनर करके घर वापस जा रहा था, मार दिया, गोलियों से भून डाला इसे। 9 अप्रैल 1973 इसमें महमूद यूसुफ अल नजार सबसे बेहतरीन इसको मारा है, महमूद यूसुफ अल नजार को। ये जो यूसुफ अल नजार था, आप समझिए ये मेन टारगेट था, ये लीडर था, इसी नहीं यूसुफ अल नजार, कमल अदवान, कमल नासिर, इन तीनों को एक साथ मार दिया और ये मेन टारगेट था। क्यों ये मेन टारगेट था? इन्होंने ही पूरी प्लानिंग प्लॉटिंग की थी। अब ये बेरूत में छुपा था। 6 अप्रैल 1973 को बासिर अल कुबैसी और अगले तीन दिन बाद 9 अप्रैल 1973 को इन तीनों को मारा। कैसे मारा? यहां पे ये छुपा हुआ था बेरूत में, बिल्कुल मजा ले रहा था, बेरूत में समुद्र का मजा ले रहा था। कमांडोज को खबर लग गई, कमांडोज को खबर लग गई कि भैया ये यहां छुपा हुआ है। mossad एजेंट्स ने खबर दे दी, कमांडोज आए, ये, ये स्पेशल ऑपरेशन था, एकदम फिल्मी स्टाइल में कमांडोज आए, बेरूत में लैंड किए और जो अपार्टमेंट था, बिल्डिंग थी, उसको रेड किया, तुरंत महमूद यूसुफ अल नजार को मार दिया। ये ऑपरेशन लीडर था जो ब्लैक सितंबर ने ऑपरेशन किया था, उसका लीडर था ही। कमाल अदवान को भी वही मार दिया, चीफ ऑफ ऑपरेशन था पीएलओ का, और कमाल नासिर को पीएलओ एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर और स्पोक्समैन, इन तीनों को निपटा डाला। समझ रहे हैं? फिर दोस्तों जून आता है 1973, बौदिया को भी मार दिया। महीने महीने में, दिनों दिनों पे सब हो रहा है। बौदिया को पेरिस ने, पेरिस में मारा। फिर उसके बाद 15 दिसंबर 1979, अब अगला 6 साल बाद होगा। मेन ऑपरेटिव तो मार दिए गए, लेकिन अभी भी 35 की लिस्ट है, ये खत्म नहीं हुआ है। 6 साल बाद सब, जब सब पैलेस्टीनियों ने सोचा कि अरे अब चलो अब कुछ नहीं होगा, 1979 में अली सलीम अहमद और इब्राहिम अब्दुल अजीज को मार दिया। इसको इजिप्ट में मारा, सिप्रस, सॉरी इसको सिप्रस में मारा, इजिप्ट में बोल रहा हूं, इसको सिप्रस में मारा। फिर अगले 3 साल बाद 1982 में फदीदानी को मार दिया, जो कि डेप्यूटी डायरेक्टर था पीएलओ ऑफिस का, इसको भी बॉम्ब से उड़ा दिया। फिर 1986 में खलील अहमद नजाल को मारा, जो सेक्रेटरी जनरल था पीएलओ का। फिर 1988 में पैलेस्टीन के अबू अल हसन कासिम को मार दिया। अगले 20 साल तक दोस्तों ढूंढ ढूंढ के मारा है, समझ रहे हैं, और इसमें mossad और डिफेंस फोर्सेस का हाथ है। तो भैया ये है operation wrath of god. अब ऐसे ही ऑपरेशंस मैं कवर करूंगा। israel ने बहुत सारे ऑपरेशंस कवर किए, लेकिन मतलब काफी israel ने ऑपरेशंस को अंजाम दिया है, बड़े तगड़े ऑपरेशंस को अंजाम दिया है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Siddhant Agnihotri साइनिंग।